Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC वाला। वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके और आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं modern history का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Chapter. तो ऑलमोस्ट हमारा spectrum जो बुक है वो एंड होने वाला है और आप लोग जो पूरी प्लेलिस्ट है उसको अच्छे से फॉलो करिए। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई Chapter पढ़ रहे हैं जाके spectrum जरूर पढ़िएगा। मतलब कोई बच्चा ये सोचा है कि डायरेक्ट मैं वीडियो देख के एग्जाम में बैठ जाऊँ, तो जो एक्चुअल जो है स्टडी तभी होगी जब आप किताब के चैप्टर्स को पढ़ेंगे। क्लास से क्या करना है आपको कि क्लास के जो नोट्स है उसको लर्न करना है, उसको याद करना है, ठीक है। क्लास में जो पढ़ाया उससे आपको एक पूरा समरी मिल जाएगा Chapter का। और जब आप खुद बुक पढ़ेंगे तो उसको एक बार रीडिंग लगाना जरूरी है। नोट्स इसको रिवाइज करिएगा, याद इसको करिएगा, लेकिन वहाँ से एक रीडिंग लगा लीजिए ताकि आपका एक मतलब डेप्थ नॉलेज डेवलप हो सके, ठीक है। तो आज जो है हमारा Chapter नंबर 34 है, जहाँ पर हम जानने वाले हैं कि भारत में रियासतों का क्या स्टेटस था आज़ादी के बाद, ये और आज़ादी के बाद क्या स्टेटस था उसके लिए हमें पुराना इतिहास जानना बहुत ज़रूरी है कि जो भारत में रियासतें थी उनके साथ में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब रूल करना चालू किया तो किस तरह का रिलेशन मेंटेन किया, किस तरह का रिलेशन मेंटेन किया। ओके, तो वो जो है हमारा इस Chapter में बताया गया है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को, लेकिन उसके पहले जितने भी बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं आपको मैं बताना चाहूँगी कि जून में आपका यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन है और आप जब इस एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं, प्रीलिम्स का पेपर है, तो मॉक टेस्ट लगाना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना बहुत ज़रूरी है, टॉपिक वाइज एमसीक्यूज लगाना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमारा जो प्लेटफॉर्म है वो आपके लिए कुछ फुल लेंथ मॉक टेस्ट लाया है ताकि आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस डेवलप हो सके। और ये जो फुल लेंथ मॉक टेस्ट है, हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने ये ध्यान रखते हुए बनाया है कि जो भी इंपॉर्टेंट लास्ट वन ईयर में रहा है उससे रिलेटेड ही यहाँ पर क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन करिए, जाकर दीजिए इस एग्जाम को। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड में होगा। ये हमारे ऑफलाइन सेंटर्स है पटना, लखनऊ, मुखर्जी नगर, करोल बाग। और अगर आप इन सेंटर्स के पास में नहीं है तो आप ऑनलाइन ही दे दीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप जो भी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो कर सकते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सेशन को। छो, छोटा सा Chapter है, सुंदर Chapter है। बात करता है भारतीय रियासतों की। रियासतों का क्या स्टेटस था भारतीय रियासतों की। देखो जो संख्या की बात है अलग अलग बुक्स में अलग अलग लिखा हुआ है। Spectrum में फाइव हंड्रेड समथिंग कुछ लिखा हुआ है, सिक्स के आसपास, और जो आपका लक्ष्मीकांत है उसमें फाइव फिफ्टी टू लिखा है, ठीक है। ये रियासतों की क्या बात है कि ये भारत और पाकिस्तान का जब विभाजन हुआ था, ये बना था आपका पश्चिमी पाकिस्तान या पाकिस्तान, और ये था आपका पूर्वी पाकिस्तान। ये हमारा देश भारत था, ठीक है। तो ये उन रियासतों की बात कर रहा है। भारतीय रियासतों की जनसंख्या पाँच सौ बावन जो भारत के अंदर थी, ठीक है। ओवरऑल रियासतें तो ज़्यादा थी, लेकिन कुछ रियासतें पाकिस्तान में भी थी ना, लेकिन भारत के अंदर जो रियासतें हैं उनकी संख्या कितनी थी? 552 थी। अंदर या किसी भी तरीके से, जैसे जम्मू एंड कश्मीर था तो किसी भी तरीके से उस रियासत की सीमा भारत से लगती हो, तो ऐसी total 552 states, sorry princely states थे। अब ये जो रियासतें थी इनमें से कुछ रियासतें तो काफ़ी बड़ी थी और कुछ रियासतें काफ़ी छोटी थी, जिनका एरिया वाइज बोल रहा है कि एरिया छोटा था, पॉपुलेशन भी कम थी, जनसंख्या और क्षेत्रफल कम था उनका, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी रियासतें थी। पाँच सौ बावन अगर भारत के अंदर रियासत है तो खुद आप इमेजिन कर सकते हैं ना, सारी रियासतें तो बड़ी नहीं हो सकती, कैसे पॉसिबल है। और बाकी टू थर्ड पार्ट पर ब्रिटिश अपने प्रोविंसेस बनाकर रूल कर रहे थे, यानी राज्य भी थे, प्रांत भी थे। यानी कि ये जो भारत है ना, इसमें दो तरीके से रूल हो रहा है। एक तो जो ब्रिटिश क्राउन के नाम पर रूल हो रहा है उन क्षेत्रों पर, जैसे जितने भी भारत में प्रांत हमें दिखाई देते हैं, ठीक है। दूसरा जहां पर हमें princely states दिखाई देते हैं या फिर जिसको आप बोल सकते हैं रियासत, ओके। रियासतों पर भी इसका नियंत्रण होता था, लेकिन कुछ रियासतें तो डायरेक्ट कंट्रोल में थी, कुछ थी इनडायरेक्ट कंट्रोल में। यहाँ पर इन रियासतों की बात की जा रही है, ठीक है। तो हमें इतने रियासतें दिखाई देती हैं, कुछ बहुत छोटे जैसे कि बिलबारी। बिलबारी जो है वो हमें गुजरात का हिस्सा दिखाई देता है, बहुत छोटा सा क्षेत्रफल के आधार पर था। और कुछ बड़ी रियासतें भी थी जैसे हैदराबाद, आज का तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उन दोनों को मिला दे तो इतना बड़ा क्षेत्र था हैदराबाद। तो इतनी छोटी या बहुत बड़ी रियासतें हमें इसमें दिखाई देती हैं। इनमें से बहुत सी रियासत स्वायत्त और कुछ अर्ध स्वायत्त रूप में अपने अस्तित्व को बनाए हुए थी और संबंधित भू क्षेत्र में शासन कर रही थी। यानी आज़ादी के बाद कुछ ऐसी रियासतें दिखाई देती हैं जो पूरी तरह से इंडिपेंडेंट रूल कर रही थी, जिसमें ब्रिटिश का कोई इंटरफेरेंस नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि वहाँ से ब्रिटिश को कोई प्रॉफिट नहीं था। बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी रियासतें थी जिसमें ब्रिटिश ध्यान नहीं देती थी, और कुछ रियासतें ऐसी थी अर्ध स्वायत्त रूप में जिससे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनडायरेक्टली कोई आ, समझौता किया हो, अर्ध स्वायत्त रूप में वो रियासतें अपना रूल कर रही थी। और कुछ ऐसी भी रियासतें थी जिसको ब्रिटिश ने मिला लिया था अपने अंदर में, जैसे अठारह सौ अट्ठावन के पहले तो बहुत सारी रियासतों को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मिला लिया था ना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब जब ये आपको रियासतों के बारे में बता रहे हैं तो ये पूरी कहानी बताएगा, जीरो से स्टार्ट करेगा कि जब British East India company Bharat में आएगी तो उसके बाद से क्या स्टेटस होगा ग्लास में, आ, उसके बाद से भारत में क्या स्टेटस होगा उसके बारे में यहाँ पर बताया और पूरा जीरो से स्टार्ट करेगा ये। ओके, तो राइटर बोलता है ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय रियासतों से समानता प्राप्त करने के लिए संघर्ष। देखो जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी, या फिर मैं बोलूँगी यूरोपियंस जब इंडिया में एंट्री कर रहे थे 1498 में आपने देखा पोर्तुगीज एंट्री करते हैं। जब पुर्तगाली आए थे तो भारत में उस समय सल्तनत काल खत्म हो रहा था, इधर बहमनी विजयनगर किंगडम दिखाई देता है, यहाँ पर फिर सल्तनत को रिप्लेस करके मुगल्स आए, तो भारत में बहुत पावरफुल हमें रूलर्स दिखाई देते हैं।
फिर हम देखते हैं वन बाय वन पुर्तगालियों के बाद डच आए, ब्रिटिश आए, डेन आए, फ्रांसीसी आए। तो यहाँ पर हम किसके बारे में डिस्कस करें, ब्रिटिश यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में। ओके, तो जब ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में आ, जो है महारानी से आज्ञा प्राप्त करके, एलिजाबेथ उस समय वहाँ की क्राउन थी, तो उनसे परमिशन लेके या चार्टर लेके भारत में एंट्री करते हैं। तो उस समय भारत में क्या था, 1600 के आसपास क्या होगा, मुगल एम्पायर, बहुत पावरफुल मुगल एम्पायर यहाँ पर हमें दिखाई देता है नॉर्थ में, ठीक है। और दक्षिण में हमें छोटे-छोटे और राज्य दिखाई देते हैं, जैसे विजयनगर किंगडम तो ऑलमोस्ट जो है बैटल ऑफ तालीकोटा के बाद खत्म ही हो गया था, लेकिन विजयनगर किंगडम के अवशेष पे हमें यहाँ पे मैसूर राज्य पनपते हुए दिखाई दिया। दूसरी तरफ बहमनी किंगडम तालीकोटा वॉर से पहले ही स्प्लिट हो चुका था छोटे-छोटे राज्यों में, जिसमें हम देखते हैं बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर, बरार, अहमदनगर, ठीक है। तो ये छोटे-छोटे हमें यहाँ पे स्टेट्स दिखाई देते हैं, लेकिन यहाँ पर शासक बैठे हुए थे। ओके, तो ये चाहे मुगल्स थे चाहे ये रजवाड़े थे, बेसिकली क्या है, राजा महाराजा के ही क्षेत्र है ना। और जब ब्रिटिश रूल करते कर सॉरी ब्रिटिश इंडिया में ट्रेड करने के पर्पज से आए थे और व्यापार करते करते वो इस समय तक पहुंचते हैं 1740 तक। तो यहाँ पर भारत में स्थिति थोड़ी सी बदल जाती है। नॉर्थ इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो पावरफुल मुगल एम्पायर था वो स्प्लिट हो जाता है छोटे छोटे पार्ट्स में औरंगजेब की मृत्यु के बाद, यानी 1707 के बाद। और यहाँ पे बहुत सारे हमें ना इंडिपेंडेंट क्षेत्र दिखाई देते हैं, जैसे बंगाल है, अवध है, हैदराबाद है, मैसूर है, मराठवाड़ा है, सिख क्षेत्र है, जाट क्षेत्र, आप समझ पा रहे हैं। तो हर एक क्षेत्र पे कोई ना कोई शासक रूल कर रहा था, है ना। बंगाल का नवाब होगा, अवध का शासक होगा, मुगल एम्परर था, लेकिन मुगल एम्परर एक्चुअली दिल्ली में नाम नाम का शासक रह गया था। ये सारे जो भी छोटे छोटे एम्पायर्स दिखाई देते, ये मुगल एम्परर का डायरेक्टली इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं प्रभाव या फिर उनकी प्रभुता को स्वीकार तो करते थे, लेकिन ये अपने इंटरनली सारे डिसीजंस खुद ले रहे थे, वो हम स्टार्टिंग के चैप्टर्स में देख चुके हैं। यहाँ पर मैं ये बताना चाह रही हूँ कि 1740 के आसपास जब ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में पावरफुल होती है तो वो भारत में जो रियासतें थी ना उनसे इक्वालिटी चाह रही थी। जैसे ये कोई रियासत है, यहाँ पर कोई शासक बंगाल का नवाब बैठकर शासन कर रहा है, अब उसके पास में अपने बहुत सारे राइट्स हैं, वो तुम पर चुंगी लगा सकती है, वो आप पे अलग अलग प्रकार के कर लगा सकती है। वो ईस्ट इंडिया कंपनी को लगता था कि हमको ऐसी बराबरी कब मिलेगी। ये जो बंगाल के नवाब थे इनके पास में एक पूरा बंगाल का क्षेत्र था जहाँ से वो राजस्व इकट्ठा कर रहे थे। ईस्ट इंडिया कंपनी कहीं ना कहीं उनको अपना कॉम्पिटिटर मान रही थी। हालांकि ईस्ट इंडिया कंपनी प्रशासन नहीं संभालना चाहती थी, लेकिन वो लाभ कमाना चाहती थी। ओके, तो 1740 के बाद वही ईस्ट इंडिया कंपनी का स्ट्रगल हमें यहाँ पर दिखाई देता है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय रियासतों से समानता के लिए संघर्ष चालू होता है और वो दिखाई देता है 1740 से 1765 में, पैंसठ के बीच में। 1740 से पैंसठ के बीच का जिक्र क्यों किया गया है? क्योंकि 1740 के बाद हम देखते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रांसीसी कंपनी आपस में टकराते हैं अपने आ, पावर को दर्शाने के लिए, अपना भारत में प्रभाव बढ़ाने के लिए। ईस्ट इंडिया कंपनी अपना प्रभाव चाहती थी, व्यापार में अपना लाभ कमाना चाहती थी और फ्रांसीसी कंपनी कंपनी अपना लाभ कमाना चाहती थी। लाभ किसको ज़्यादा हो इसके लिए दोनों आपस में लड़ने लग जाते हैं। और ये जो वॉर हमें दिखाई देता है ना, यहाँ पर एक पूरा का पूरा राज्य जिसको बोलते हैं हैदराबाद। हैदराबाद के अंतर्गत एक छोटा सा सूबा जिसको बोलते हैं हम कर्नाटक, जिसकी कैपिटल अर्काट। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जैसे मुगल एम्पायर पूरा का पूरा था, इसके अंतर्गत हमें छोटे छोटे क्षेत्र दिखाई देते हैं जिसमें मुगल शासक अपने अधिकारियों को भेजता था, दीवान के रूप में, सूबेदार के रूप में, बस ऐसा ही था। हैदराबाद का ही एक सूबा था जिसका नाम था कर्नाटक। ओके, तो ये जो कर्नाटक का शासक था और हैदराबाद का शासक था वो कौन बनेगा, मतलब उत्तराधिकारी होता है ना, कोई मर गया उसके बाद नया उत्तराधिकारी कौन होगा, उसको लेकर संघर्ष होने लग जाता है। और यहाँ पर जो क्षेत्र था ना कर्नाटक वाला, यहाँ पर हमें दो क्षेत्र दिखाई देते हैं, एक जिसको आप बोलते हैं मद्रास और दूसरा जिसको बोलते हैं आप पौंडीचेरी। मद्रास पर किसका नियंत्रण था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का, और पौंडीचेरी पर फ्रांसीसी कंपनी का। तो ये दोनों कहीं ना कहीं आपस में यहाँ पर वर्चस्व के लिए लड़ने लग जाते हैं। और ये वो टाइम पीरियड था जहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी फ्रांसीसियों को पराजित करेगी। First Karnataka war, second Karnataka war, third Karnataka war. Third Karnataka war ज़्यादा डिसिसिव होता है, उसने ये निर्धारित कर दिया कि ईस्ट इंडिया कंपनी का ही भारतीय व्यापार पर वर्चस्व रहेगा, ठीक है। लेकिन ये जो कर्नाटक वॉर हो रहे थे ना, इस वॉर में कहीं ना कहीं इन राजाओं पर भी इनडायरेक्टली या डायरेक्टली ये नियंत्रण स्थापित कर रहे थे, कभी फ्रांसीसी कभी ब्रिटिश, क्योंकि इनका रोल था ना, अगर दो राजा आपस में लड़े कि मैं, सॉरी, दो राजकुमार आपस में लड़े कि मैं राजा बनूंगा मैं राजा बनूंगा, या दो व्यक्ति लड़े हैं, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बोल रही थी मैं तुम्हें सपोर्ट कर दूंगा, लेकिन जब तुम जीत जाओगे तो तुम मुझे ये ये बेनिफिट्स दोगे। फ्रांसीसी कंपनी बोल रही है मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा, लेकिन जीतने के बाद आप मुझे ये बेनिफिट्स देंगे। तो कुल मिलाकर यहाँ पर पहली बार इनका भारतीय राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप चालू हुआ, वो राजाओं की कमी की वजह से। समझ में आ गया? आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट हमें पता लगता है यहाँ बंगाल वाला क्षेत्र। बंगाल बहुत समृद्ध क्षेत्र था। ईस्ट इंडिया कंपनी पूरे एशिया के व्यापार का 60% अकेले बंगाल से कर रही थी, पूरे एशिया के मैं बात कर रही हूँ। तो बंगाल बहुत समृद्ध क्षेत्र था और बंगाल के जो नवाब थे वो अलग अलग प्रकार के कर चुंगी लगाया करते थे जो ईस्ट इंडिया कंपनी जनरली नहीं देती थी। इसको आ, मुगल शासक फर्रुखसियर ने फरमान दिया था, लेकिन ये जो इसको बेनिफिट्स मिले थे उसका मिसयूज भी कर रही थी। उसको लेके कहीं ना कहीं बंगाल के नवाब के साथ इसकी टकराहट होती थी। और वो कब खुलकर सामने आता है? वो सामने आता है बैटल ऑफ प्लासी में 1757, बैटल ऑफ बक्सर में एटीन सॉरी 1764 में। ओके, ये बैटल ऑफ प्लासी में इसने अपने पसंदीदा व्यक्ति को बंगाल के नवाब से लड़ा और लड़कर अपने पसंदीदा व्यक्ति को नवाब बना दिया। वहां से इसका आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप चालू हो गया और लाभ लेना इसने शुरुआत कर दिया। लेकिन फाइनली जो बैटल ऑफ बक्सर होता है 1764 में, इसने ना केवल जो पुराने बंगाल के नवाब थे उन्हें पराजित किया, बल्कि मुगल बादशाह जो उस समय के थे शाह आलम सेकंड, ओके, और अवध के नवाब सुजाउ शुजाउद्दौला, उन दोनों को संयुक्त रूप से पराजित करके मुगल बादशाह से फरमान या फिर अपने नाम पर एक बोल सकते हैं कि अधिकार पत्र प्राप्त कर लिया कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा के जो दीवानी राइट्स है ना, वो हम किसको देने वाले, ईस्ट इंडिया कंपनी को देने वाले। यानी ईस्ट इंडिया कंपनी पहली बार भारत में जो रियासतें थी उनके इक्वल वैल्यू प्राप्त करेगी, वो भी लीगली मुगल शासक के मोहर के साथ में, कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा जैसे उन रियासतों को था ना दीवानी राइट्स मिला है या वहाँ का प्रशासनिक अधिकार मिला है, वैसे ही इसको दीवानी अधिकार मिल गए। प्रशासनिक अधिकार भी ये ले लेता, लेकिन ये चाह नहीं रहा था कि अभी बंगाल का प्रशासन ये संभाले, तो इसने अपने पसंदीदा व्यक्ति अल्प अल्पायु जो एक बच्चा था नजमुद्दौला, उसको यहाँ पर बिठा दिया और दीवानी अधिकार से ही ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाता रहा, ठीक है। तो यहाँ पर राइटर बस यही बोल रहा है कि ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है या ब्रिटिश रूल इनडायरेक्टली भारत में जब चालू होता है तो ये रियासतों से समानता के लिए लड़ते हैं, रियासतों का स्टेटस बताने की कोशिश कर रहा है। 1740 से 1765 यह संघर्ष आंग्ल फ्रांसीसी प्रतिद्वंदिता के रूप में प्रारंभ हुआ। सब मैंने आपको बता दिया, लेकिन फिर भी मैं इसे पढ़ूंगी क्योंकि मुझे लगता है इसको पढ़ने से थोड़ा किताब पढ़ेंगे ना तो कनेक्ट कर पाएंगे लाइन टू लाइन। तो बोल रहा है कि ये जो संघर्ष था ना ईस्ट इंडिया कंपनी का या ब्रिटिश का रियासतों के साथ में, वो रियासतों के साथ इनका संघर्ष आंग्ल फ्रांसीसी प्रतिद्वंदिता के समय दिखाई देता है। आ, जब डुप्ले ने रियासतों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप की नीति अपनाई और अंग्रेजों ने भी अर्काट का घेरा डाल इस नीति का अनुसरण किया, वो आपको एंग्लो फ्रांसीसी वॉर में मिल जाएगा। यानी कि एक ने एक पार्टी को सपोर्ट किया, एक ने दूसरे पार्टी को सपोर्ट किया, और सपोर्ट करने के बाद जब ये जीत रहे हैं तो डुप्ले ने पहली बार ये पॉलिसी, फ्रांसीसी गवर्नर था डुप्ले, उसने पहली बार ये पॉलिसी अपनाई थी कि भैया जब हम जीतेंगे तो जीतने के बाद से आ, जो राजा है उसका ये परमानेंट प्रोटेक्शन करने का काम कर रहा है। बोला देखो राजा, आप जी आप जीत गए हो, लेकिन कभी भी तुम पे दोबारा अटैक हो सकता है, तो हम अपनी थोड़ी सी सेना तुम्हारे यहाँ पे रख कर जा रहे हैं, जिसे रेजिडेंट बोला जाएगा। ये जो सेना है वो तुम्हारी मदद करेगी। और एक्चुअली इंटरनली ये जो सेना रखी जाती थी मदद नहीं करती थी, ये कंट्रोल करने के लिए थी, ओके। तो इस तरह से इसी पॉलिसी को आगे ब्रिटिश भी अपनाएंगे। यहाँ से इनका रियासतों के साथ में एक रिलेशनशिप चालू हुआ, ठीक है। 1765 में मुगल बादशाह शाह आलम सेकंड के द्वारा इनको दीवानी अधिकार मिल गए। बैटल ऑफ बक्सर जाकर देखिए, वहां पे डिटेल से बताया कैसे मिला, क्यों मिला। ईस्ट इंडिया कंपनी को अन्य भारतीय रियासतों के समान समानता मिली नहीं मिली, यानी इनको दीवानी राइट्स मिले हैं। अब ये वहां पर राजस्व वसूली कर सकते हैं बंगाल का, बिहार का, उड़ीसा का, और उसका एक हिस्सा, क्योंकि मुगल बादशाह ने इनको दीवानी अधिकार दिया है कि देखो मैं तुमको यहाँ पर राजस्व वसूली करने का अधिकार दे रहा हूँ, तो जब भी राजस्व वसूली का अधिकार मिलेगा मुगल क्षेत्र में तो इनको कुछ हिस्सा देना पड़ेगा, तो नाम मात्र का हिस्सा देके बाकी वहाँ से सारा ये प्रॉफिट कमाने लग जाएंगे, ठीक है। हम इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि चैप्टर उधर नहीं ले जा रहे, चैप्टर आपको कुछ और समझाने की कोशिश कर रहा है, रिलेशनशिप ब्रिटिश में और रियासतों के बीच में। अब आ जाते हैं मध्य या राज्य या फिर घेरे की नीति। ये जो है बफर स्टेट वाला एक स्टेज था। बफर स्टेट क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। जैसे दो राज्यों के बीच में अगर दो प्रतिद्वंदी क्षेत्र हो, मान लो ये वाला राज्य और ये वाला राज्य, इनकी आपस में बन नहीं रही है, ठीक है, तो और इस राज्य को डर है कि कभी भी ये राज्य अटैक कर सकता है, तो ये राज्य क्या कर सकता है, ये जो बीच वाला राज्य है ना, इसको अपना मित्र बना के रख सकता है। उस केस में क्या होगा, डायरेक्टली यहाँ से यहाँ तो अटैक हो नहीं सकता है, इस क्षेत्र से तो आना ही पड़ेगा, आप समझ पा रहे हैं। तो कई बार ऐसा देश भी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं प्रेजेंट डे में बात करूँ तो जैसे हमारा जो सॉरी हमारे और पाकिस्तान के बीच में हमें बफर स्टेट के रूप में दिखाई देता है कौन, भूटान है, नेपाल है, ये सब क्या है, बफर स्टेट है ना, बीच में एक देश आ जा रहा है और वो देश जो है आपके अच्छे संबंध है, आप कोई देश वहाँ उस देश से घुसकर तो आप पर अटैक नहीं कर सकता ना, तो उस बफर स्टेट के आने से आपकी सीमा सुरक्षित हो जाती है बेसिकली। तो जो आगे की स्ट्रेटेजी थी इनकी ईस्ट इंडिया कंपनी की, वो यही थी, मध्य राज्य या घेरे की नीति। ये कब से कब तक अपनाया गया था, 1765 से 1813 तक। अब यहाँ पर क्या था, ब्रिटिश क्या कर रहे थे, ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल को तो अपने नियंत्रण में कर ही चुके थे, इनडायरेक्टली दीवानी अधिकार मिल चुका था, प्रशासनिक अधिकार भी पूरी तरह से अपने हाथ में ले लेगी कब, 1772 में, और इस पर रूल करने लग जाएगी 1773 के चार्टर एक्ट के हिसाब से। लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर जब रूल करती है, इसको बहुत खुशी हुई, इतना सारा पैसा मिल रहा था, अथा इनकी सोच के बाहर लूट खसोट कर रहे थे और प्रशासन के नाम पर इनको कुछ करना नहीं था, मतलब ही नहीं था कुछ, है ना, कि क्या शिक्षा की सुविधाएं हैं, क्या स्वास्थ्य सुविधा है, क्या कृषि की सुविधा है, कुछ इनको लेना देना नहीं था। तो अब इनको लगा था कि भाई और भी क्षेत्रों पर अगर नियंत्रण हो जाए तो मज़ा आ जाएगा। तो अगला जो इनका टारगेट दिखाई देता है वो क्या दिखाई देता है, यहाँ पर है मैसूर, है ना, इधर आ जाइए, यहाँ पर है मराठवाड़ा क्षेत्र, और इधर आ जाइए हैदराबाद। हैदराबाद में इनका प्रभाव तो था, लेकिन हैदराबाद पे डायरेक्ट कंट्रोल तो था नहीं, वहाँ का निजाम अपने आप में शक्तिशाली था। मराठा में हम देखते हैं पेशवा शक्तिशाली था, और मैसूर में हम देखते हैं हैदर अली और फिर उसके बाद उनके पुत्र टीपू सुल्तान पावरफुल थे। तो अब इसके लिए क्या था कि यहाँ पर क्या स्ट्रेटेजी अपनाए, तो इसने क्या अपनाई स्ट्रेटेजी, मध्य या घेरे की नीति। घेरे की नीति का मतलब है कि किसी राज्य को अगर कमजोर करना है, ईस्ट इंडिया कंपनी इतनी पावरफुल नहीं थी कि डायरेक्ट लड़के उसको हरा सके, तो ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती थी, घेरे की नीति अपनाती थी, उसको चारों ओर से घेर घेरती थी। जैसे उसने निजाम के साथ में कोई अलायंस बना लिया, कोई संधि वंधि कर ली, ठीक है, उसने मराठा के जो पेशवा थे उसके साथ कोई संधि समझौता कर लिया कि देखो भैया तुम, हम अटैक करने वाले मैसूर पे, तुम न्यूट्रल रहना, तुम कुछ करना मत, या फिर तुम हमारा सपोर्ट करना, ओके, और चारों ओर से इसको घेर लेना और फिर अटैक करना, और फिर जीतने के बाद से क्योंकि इसने साथ दिया, इसको कुछ हिस्सा दे देना, इसको कुछ हिस्सा देना और एक बड़ा हिस्सा अपने पास रख लेना।
और इस तरह से इसने इस पर नियंत्रण स्थापित किया। इसके बाद से ये इसको पक्ष में मिलाकर इस पर अटैक करेगा, समझ में आया? इसको अपने में मिला लेगा, इसका कुछ हिस्सा इसको दे देगा और फिर इसको भी नियंत्रण, आप समझ पा रहे हैं मतलब कि एक राज्य पे डायरेक्ट वो इतना पावरफुल नहीं था कि अटैक करके जीत सके, तो उसको चारों ओर से घेरने की कोशिश कर रहा था। कब? 1765 से 1813 तक हमें ये स्ट्रेटेजी दिखाई देती है। 1813 तक जो ईस्ट इंडिया कंपनी 1813 किया, 1817-18 के आसपास हम देखते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने मैसूर हो गया, मराठवाड़ा क्षेत्र हो गया, इन सारे पावरफुल जो रीजन थे इन पर अपना कंट्रोल कर लिया था। तो अब इनको डर नहीं था, एक्चुअली अब ये बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुके थे। तो 1813 के बाद इनकी स्ट्रेटेजी चेंज हो जाएगी और अब ये क्या करेंगे, डायरेक्टली किसी भी रीजन को अपने में मिला लेंगे। जैसे हम देखते हैं ना आगे डलहौजी आता है विलय की नीति के साथ 1856 में भारत के बहुत सारे राज्यों को अलग-अलग आरोप लगाकर अपने में मिला लिया गया था, या फिर इन्होंने सिखों पर डायरेक्ट अटैक किया उसको अपने में मिला लिया, क्योंकि अब ये पावरफुल हो चुके थे। लेकिन यहाँ तक पावरफुल इतने नहीं थे, यहाँ तक इन्होंने चारों ओर से उसको घेरने का ही नीति अपनाया वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा। यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, वॉरेन हेस्टिंग की बात कर रहा है। ये बेसिकली वो टाइम पीरियड से रिलेटेड जो गवर्नर थे, जैसे सबसे पहले बंगाल का गवर्नर बंगाल का गवर्नर जनरल बना, ठीक है, यही बंगाल का गवर्नर जनरल 1833 में भारत का गवर्नर जनरल बनता है और यही भारत का गवर्नर जनरल अठारह में भारत का वॉइसरॉय बन जाता है। ओके, तो यहाँ पर इसी की बात कर रहे हैं वॉरेन हेस्टिंग्स, जो उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल था, उसने मैसूर और मराठों से युद्ध के समय इसकी झलक दिखाई। यानी जब उसने मैसूर से युद्ध लड़ा है ना, first Anglo Mysore, second Anglo Mysore, तो कहीं मराठों से समझौता कर लिया, कहीं निजाम से समझौता कर लिया। हालांकि इन लोगों ने समझौता तोड़ा भी, लेकिन कहीं ना कहीं उसको बेनिफिट मिला। तो ये जो घेरने की नीति है ना कि बीच में एक बफर स्टेट बना दो या उनका हेल्प ले लो, तो ये वॉरेन हेस्टिंग के समय हमें दिखाई देता है कि उसने राज्य के चारों ओर मध्य राज्य बनाने का प्रयत्न किया। ओके, वेलेजली की सहायक संधि की नीति इसी घेरे की नीति का ही विस्तार है। आगे आप पढ़ते हैं वेलेजली 1799 में पूरी तरह से वो आ, मैसूर पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लेगा। तो इनडायरेक्टली तो यहाँ से चालू हो गया था। देखो एक बार में ब्रिटिश ने इन क्षेत्रों को अपने में मिलाया नहीं, जैसे कई सारे वॉर्स लड़े, थोड़ा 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 जीतते हुए, समझौता करते हुए आगे बढ़ा। ओके, अब बोल रहा है कि वॉरेन हेस्टिंग्स क्या कर रहा था, अलायंस बना रहा था, बफर स्टेट बनाने की कोशिश कर रहा था, घेरने की कोशिश कर रहा था। और जो वेलेजली आता है ना, वो सहायक संधि, सहायक संधि बेसिकली क्या था, सहायक संधि वही था जिसकी नींव डुप्ले रख कर गया था। सहायक संधि बेसिकली ये था कि आ, जब भी किसी क्षेत्र को आप जीत रहे हो और आपको डायरेक्ट वहां पे रूल नहीं करना है, तो आप क्या करो, वहां पे अपनी सेना को बिठा दो। अब उस राजा पर आपने अपनी सेना बिठा दी, उस सेना का पूरा खर्चा कौन देखेगा, वो राजा देगा, है ना।
आपकी सेना उसके खर्चे में पल रही है या फिर आपने किसी क्षेत्र को सपोर्ट जीता नहीं, मैं बोल रही हूँ कि उसको सहायता ही दी आपने, है ना। जैसे मराठा और मैसूर लड़े, इसने मराठवाड़ों को सहायता दे दी, या मराठा का कोई राजा दूसरे उससे लड़ रहा है और उसने राजा को सपोर्ट दे दिया। सपोर्ट देने के बाद वेलेजली बोल रहा है कि देखो भैया हमने तुम्हारी सहायता करी है, अब हम तुम्हारी सहायता पूरे जीवन करना चाहते हैं, हम एक अपनी बड़ी सेना तुम्हारे यहाँ पर रख देंगे। और इसमें लॉ फायदा क्या होता था ईस्ट इंडिया कंपनी का और लॉस क्या था रजवाड़ों का, कि ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना पलती थी और सेना वहाँ पे इतनी पावरफुल होती थी, अधिकारी इतने पावरफुल होते थे कि वो जो राज्य है वो किसी दूसरे राज्य के साथ ना तो कोई समझौता कर पाता था, ना अपने मन से युद्ध लड़ पाता था, ना ही कोई व्यापारिक निर्णय ले पाता था। तो इंटरनली ये सेना घुसकर उस पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लेती थी और ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना फोकट में पल रही है दूसरे के खर्चे पे, आप समझ पा रहे हैं। तो ये जो है घेरे की नीति का ही विस्तार था। घेरे की नीति में उस राज्य से आप अलायंस बना रहे हो, उसका विस्तार क्या हो गया, वहां पर आपने अपनी सेना बिठा दी। ओके, हैदराबाद, अवध, मैसूर, जिसमें रियासतों को अपनी रक्षा के लिए कंपनी की सेना पर निर्भर रहना पड़ता था। ओके, तो ये जो है इनके रिलेशंस आगे बढ़ते हैं वन बाय वन। आगे बोल रहा है अधीनस्थ संघ की नीति। अधीनस्थ संघ की नीति हमें दिखाई देती है अठारह सौ सत्तावन से 1935 तक। 1857 मतलब ये बात कर रहा है किसकी, रिवोल्ट की बात कर रहा है। अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह हुआ। सिपाही विद्रोह के बाद से जो ईस्ट इंडिया कंपनी था इसका रूल भारत में कर दिया गया खत्म, और भारत में कौन सा रूल चालू कर दिया गया, क्राउन रूल चालू किया गया, यानी भारत में महारानी की, महारानी का शासन प्रारंभ कर दिया गया। कब, 1858 से। तो 1858 से 1935 1947 तक रहेगा, लेकिन 1935 तक इनकी क्या स्ट्रेटेजी थी, क्योंकि 1935 में जो आपका 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया, बहुत सारे चेंजेस, चेंजेस थे वहाँ पर। रियासतों के साथ में ब्रिटिश का जो एक रिलेशनशिप था उसमें काफ़ी बदलाव आए थे, वो हम वहाँ डिस्कस करेंगे। तो अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश ताज द्वारा भारत शासन अपने अधीन लेने से रियासतों के साथ संबंध अधिक स्पष्ट हो गए। रियासतों के विलय की नीति त्याग दी गई, यानी महारानी जब शासक बनती है तो वही ब्रिटेन में बैठी हुई और उनकी तरफ से वॉइसरॉय यहाँ पर बन गई। कैनिंग जो पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था वही वॉइसरॉय में कन्वर्ट हो गया। तो कैनिंग महारानी की तरफ से बता रहा है कि देखो महारानी ने बोल दिया है कि अब किसी भी रियासत को मिलाया नहीं जाएगा, ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि ऑलमोस्ट जो है इंडिया के इंपॉर्टेंट जो टू थर्ड रियासतें थी वो ये पहले से ही मिला चुके थे। तो कैनिंग महारानी की तरफ से घोषणा करेंगे कि देखो भैया अब कोई भी रियासत को मिलाया नहीं जाएगा, ठीक है, तो हम विलय की नीति को त्याग रहे हैं। तो रिलेशनशिप अब थोड़ा सा चेंज हो रहा है। दूसरा आगे पता लगता है 1878 में जो महारानी है उसको भारत की, सॉरी 1878 में महारानी को भारत की साम्राज्ञी घोषित कर दिया जाता है, ठीक है। साम्राज्ञी का मतलब है कि इनडायरेक्टली आपने बोल तो दिया कि भाई हम किसी रियासत को अपने में मिलाएंगे नहीं, लेकिन एक ब्रिटेन में टाइटल आ रहा है, जिस टाइटल का नाम है, जिस पद का नाम है भारत की साम्राज्ञी।
भारत की साम्राज्ञी कौन है? महारानी है ब्रिटेन की। अब जो उस समय थी विक्टोरिया, वो भारत की साम्राज्ञी बनी। भारत भारत में तो सारी रियासतें भी आ गई ना, तो आपने तो एक तरफ बोल दिया कि देखो हम अब आपका कोई क्षेत्र मिलाएंगे नहीं, जो पहले से मिल गए वो तो रहेंगे, लेकिन बाकी फ्री हैं, इंडिपेंडेंट हैं। लेकिन फिर एक टर्म यूज करें भारत की साम्राज्ञी, भारत की साम्राज्ञी मतलब भारत में तो वो रियासत भी आ रहे हैं ना, तो भले आप इंडिपेंडेंट हो लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आप ऑफिशियली महारानी के अधीन हो। आप समझ में आ गया? तो इस तरह का रिलेशनशिप, रिलेशनशिप एस्टैब्लिश हुआ उन इंडिपेंडेंट रियासतों और ब्रिटिश गवर्नमेंट के बीच में। आप समझ पा रहे हैं? तो विलय की नीति को त्याग दिया गया, लेकिन क्योंकि वो भारत की साम्राज्ञी है तो उनको भारत की, भारत के लोगों का हित सोचना है। तो अब वो जो भी रियासतें इंडिपेंडेंट है वो बोल रही है कि आप रूल तो यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं साम्राज्ञी हूँ तो मैं देखते रहूंगी, अगर आपने अच्छे से रूल नहीं किया तो मैं आपको दंडित कर सकती हूँ, और अगर आपने अच्छे से रूल नहीं किया तो हम आपको पद से भी हटा सकते हैं और इस क्षेत्र को मिला सकते हैं। वैसे नहीं मिलाएंगे, लेकिन क्योंकि मैं भारत की साम्राज्ञी हूँ तो मुझे ये इंश्योर करना पड़ेगा कि भारत में जो, जो भी क्षेत्र में आप रूल कर रहे हैं वो सही प्रकार से कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो अप्रोच इनका चेंज हो गया, ठीक है। गद्दी पर शासक पैतृक अधिकार समाप्त कर दिया गया, ये कि भाई राजा का बच्चा, बच्चे का बच्चा, ये वाला समाप्त कर दिया गया। 1776 में गलत लिखा है ये, सेवन, सॉरी, एटीन सेवेंटी एट में महारानी विक्टोरिया के केसरे हिंद भारत की साम्राज्ञी का उपाधि लेने के साथ ही राज्यों की संप्रभुता समाप्त हो गई। भैया आपने बोल दिया भारत की साम्राज्ञी, तो रियासतें अब इंडिपेंडेंट या सोवरन कैसे? संप्रभुता का मतलब होता है जो इंटरनली एक्सटर्नली सारे डिसीजन खुद ले सके। लेकिन अब भारत की साम्राज्ञी बैठी हुई है विक्टोरिया, तो अब किसी रियासत का मन है कि वो फ्रांसीसियों से कोई ट्रीटी करे तो वो कर सकता नहीं, क्योंकि उसकी साम्राज्ञी कौन है? महारानी। महारानी बोलेगी भैया मुझसे पूछा क्यों नहीं गया, मुझे बताया क्यों नहीं गया। तो एक तरह से इनकी सोवरेनिटी यहाँ पर खत्म होते हुए नजर आती है और महारानी को अधिकार मिल जाता है कि वो आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप कर पाए, अधिकार नहीं होते हुए, मतलब सॉरी क्षेत्र पर कब्जा नहीं होते हुए भी वो उनके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने के लिए यहाँ पर कैपेबल हो गई थी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या किया गया था, संचार व्यवस्था, रेलवे, सड़क, टेलीग्राफ, नहरें, पोस्ट ऑफिस, प्रेस आदि ने भी रियासतों में हस्तक्षेप करने का अधिकार दिया। आपको बताया किस तरह से 1853 के बाद से ब्रिटिश जो है इंडिया में ट्रेड बहुत अच्छा हो सके, उनको भारत के दूर दराज के क्षेत्रों से कच्चा माल मिल सके, तैयार माल भारत के मार्केट में भेज सके, इसके लिए लगातार इन चीज़ों का विकास किया जा रहा है, ठीक है। अब इसके विकास में तो सारे, अब कोई आ, कोई आ, रेलवे जा रही है, अब रेलवे तो किसी रियासत से भी होकर गुजरेगी ना उसकी पटरी, तो कहीं ना कहीं इससे और उन क्षेत्रों में दबाव बढ़ रहा है या उन क्षेत्रों में प्रभाव बढ़ रहा है महारानी का। 1927 में बटलर आयोग ने कहा कि रियासतों के प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय मामले में अंग्रेजों के प्रदेश हैं, यानी कि आप इंडिपेंडेंट तो हो, ऐसे दिख रहे हो, जो भी छः सौ, साढ़े छः सौ रियासतें हैं जो हमने कब्जे में नहीं लिया है। लेकिन ये इंटरनली एक्चुअल में इंटरनेशनल लेवल पर आप क्या हो, महारानी के ही प्रदेश हो, ठीक है। और इसके नागरिक अंग्रेजों के नागरिक के समान है, अंग्रेजी नागरिक के समान ही है, ठीक है। रियासतों के प्रति कर्जन की नीति 1905 में आपने आपने बहुत पढ़ा होगा, जब आपका बंगाल का विभाजन होता है तो हम कर्जन के बारे में देखते हैं। तो कर्जन का क्या अप्रोच था? कर्जन ने संरक्षण और अनाधिकार निरीक्षण की नीति अपनाई। इससे सभी रियासतों की स्थिति लगभग एक जैसी हो गई कि रियासतों को एक तरीके से संरक्षण देना है और आ, मतलब संरक्षण देते हुए उस पर नियंत्रण स्थापित करना है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसको डायरेक्टली अपने में मिला ले रहा है, ठीक है। इसके अनुसार भारतीय राजाओं को अपनी प्रजा के सेवक के रूप में गवर्नर जनरल से सहयोग करते हुए सरकार के विभिन्न योजनाओं में भागीदारी निभानी चाहिए। तो इसने क्या करा, इसका बेसिकली ये बोलना था कि जितनी भी रियासतें हैं, आपको क्या है, रियासत के राजा का काम है सेवा करना, है ना। राजा राजा नहीं है, राजा एक्चुअली सेवक ही है, अपनी जनता का सेवा करना इसका धर्म है। तो अब आप सेवा कैसे करोगे? जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट पॉलिसीज बना रही है उसको आप अपने में एग्जीक्यूट करो और हमारे साथ कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेट करो। तो भाई जो क्षेत्र डायरेक्टली इनके नियंत्रण में है, मानो बंगाल का क्षेत्र, वहां पर तो ब्रिटिश अपनी पॉलिसी एग्जीक्यूट कर ही रहे हैं, लेकिन इन्होंने वो क्षेत्र जो इंडिपेंडेंट भी है उनको भी बोल दिया ना कि भाई यहाँ पर तुम भी पॉलिसी एग्जीक्यूट करो। तो कहीं ना कहीं सारी रियासतों की स्थिति तो एक ही जैसी हो गई ना, भले वहां पर राजा रूल कर रहा है लेकिन पॉलिसी किसकी लग रही है या चालू हो रही है, ब्रिटिश की पॉलिसी वहां पर काम कर रही है, ठीक है। 1905 के पश्चात सरकार ने राजनीतिक अस्थिरता के भय से प्रतिरक्षात्मक नीति अपना अर्थात सौहार्दपूर्ण सहकारिता की नीति अपनाई, क्योंकि 1905 में आप देखते हैं स्वदेशी मूवमेंट चलता है, तो कहीं ना कहीं ये डर इनके अंदर में आता है कि नाइनटीन सॉरी 1857 वाली स्थिति वापस बनते हुए ना नजर आए, जो रिवोल्ट हुआ था। तो अब ये राज्यों से सौहार्दपूर्ण या जो रियासतें हैं उनसे मेल मिलाप करके आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। मोंटफोर्ट सुधार, मोंटफोर्ट सुधार किसे कहते हैं? ये शॉर्ट नेम है, शॉर्टकट नेम है। 1919 में आपका एक एक्ट आया था जिसको बोलते हैं मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। मॉन्टेग उस समय secretary of state for India जो ब्रिटेन में बैठा हुआ था, Chelmsford viceroy of India था। इन दोनों के सजेशन से ब्रिटेन की पार्लियामेंट ये एक्ट लाई थी, इसलिए इसे मॉन्टफोर्ट सुधार या मॉन्टेग चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं। 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, इसमें एक सलाहकार निकाय के रूप में नरेंद्र मंडल का गठन किया गया। ये थोड़ा सा टर्म समझिए समझिएगा, इसे नरेंद्र मंडल या फिर नरेश मंडल भी कहते हैं। बेसिकली ये क्या था, इसमें एक जैसे विधायिका थी ना, आ, जो वॉइसरॉय की कानून बना सॉरी जो वॉइसरॉय की कानून बनाने वाली परिषद थी, उस विधायिका में आपको पता है कि यहाँ से द्विसदनीय व्यवस्था लाया गया था 1919 के एक्ट से कि दो सदन होंगे, है ना, जैसे ब्रिटेन में था एक अपर हाउस और एक लोअर हाउस। लेकिन ये जो नरेश मंडल या नरेंद्र मंडल है, ये एक तीसरा इस तरह का ग्रुप था और ये नरेंद्र या नरेश मंडल में राजाओं के बैठने की व्यवस्था की गई थी कि जो रियासतें हैं ना उसके शासक यहाँ पर जाकर बैठेंगे। और जो हमारा पुराना वाला संसद था ना, उसी संसद में जो पुस्तकालय कक्ष है वहां पर उसको मतलब तीसरा सदन बोला गया था, उस सदन में जाके ये लोग बैठते थे। इस नरेश मंडल के इस नरेश मंडल को जो बनाया गया था इस उद्देश्य से कि राजा महाराजा भी जाकर बैठेंगे और कानून बनाने में कहीं ना कहीं अपना सहयोग देंगे इनडायरेक्टली, और ब्रिटिश जो शासक हैं उनके साथ में उनका अच्छा एक कोऑर्डिनेशन हो पाएगा। तो ये नरेश मंडल की स्थापना की गई थी 1920 में, हमें दिखाई देता है। हालांकि इनका रियासतों के आंतरिक मामलों से कोई संबंध नहीं था, यहाँ पे बस राजा बैठने वाले थे और विधायिका में अपना रोल प्ले करने वाले थे, ठीक है। सरकार और रियासतों के संबंध के परीक्षण के लिए 1927 में एक और कमेटी का फॉर्मेशन किया गया था जिसका नाम था Butler committee. Okay, Butler committee ने बताया कि भाई जो सर्वोच्चता का सिद्धांत है बिल्कुल सही है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसको रियासतों पर अपना नियंत्रण करना चाहिए, आपको ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें। और इसने ये भी बताया था बटलर कमेटी ने कि फाइनेंशियल रिलेशनशिप किस किस तरह के होने चाहिए, पॉलिसी किस तरह से एग्जीक्यूट करा जाना चाहिए। लेकिन कुल मिला के हर जगह पर इस बटलर कमेटी ने ब्रिटिश शासक को ही प्रायोरिटी पर रखा, सुपीरियर बना के रखा कि भाई तुमको ही सर्वोच्च रहना चाहिए, ठीक है। अब आ जाते हैं एक समान संघ की नीति 1935 से 1947 में। 1935 का एक्ट आया था जिसको हम बोलते हैं government of India act. Government of India act में पहली बार बात की गई थी अखिल भारतीय संघ की, या फिर इसे कहा जाता है all India federation. All India federation का मतलब है कि पूरे भारत को एक ही कानूनी विधि या व्यवस्था के अंतर्गत ला दिया जाएगा। ओके, भले ही वो रियासत हो, राजा वहां पर रूल कर रहा हो, लेकिन वो राजा के लिए भी एक कानून लाया जाएगा, सारी देश के लिए एक कानून, और उसी व्यवस्था के अंतर्गत एक संघ के अंतर्गत मिलकर रूल किया जाएगा। आप समझ पा रहे हैं। अब ये जो अखिल भारतीय संघ की बात 1935 के एक्ट में की गई थी, ये एग्जीक्यूट नहीं हो पाई थी। उसका रीजन क्या था? रियासतों के शासकों ने इसे मानने से इनकार कर दिया था। क्यों भैया? उनको डर लग रहा था कि कानूनी दायरे में हमको आना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर यही बताता है राइटर कि 1935 के भारत शासन अधिनियम से संघीय विधानसभा और राज्य विधान परिषद में भारतीय नरेशों की सीटों की व्यवस्था की गई कि जो केंद्र में वॉइसरॉय की आ, आपकी विधान परिषद है, सॉरी विधानसभा है, और राज्यों में जो विधान परिषद है उसमें अब कुछ रियासतों के राजा भी जाकर बैठेंगे, कानून बनाएंगे। तो हालांकि ये इसका हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं, रियासतों ने संघ में सम्मिलित होने से मना कर दिया, इसलिए यह व्यवस्था लागू नहीं हो पाई। और जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ तब तो ब्रिटिश वैसे ही डरी हुई थी, उसको लगा था रियासतें भी मेरे खिलाफ ना हो जाए भारत में, तो फिर ब्रिटिश ने इस व्यवस्था को लागू करने की कोशिश ही नहीं किया, इवन इसको समाप्त कर दिया गया। रियासतों का एकीकरण और विलय, तो 1935 में जो चेंज लाना चाह रहे थे वो लागू नहीं हो पाया। अब आ जाते हैं फाइनली, फाइनली बोल रहा है रियासतों का एकीकरण और विलय कैसे किया गया था, ये बात कर रहा है इंडिपेंडेंस के बाद 1947 के बाद जो हमने एकीकरण किया। लेकिन इसके पहले ब्रिटिश भारत में जब बोल रहे थे कि हम भारतीयों को आज़ादी देंगे क्योंकि हम डिमांड कर रहे थे और उस आज़ादी के क्रम में पाकिस्तान की मांग भी हो रही थी, तो क्वेश्चन ये आ रहा था कि इन रियासतों का क्या स्टेटस होगा। यानी भारत को आज़ादी मिली, भारत पाकिस्तान दो इंडिपेंडेंट हमें डोमिनियन दिखाई दिए, तो ये जो क्षेत्र है इसमें तो वो आएंगे ना जिसपे ब्रिटिश रूल कर रही है, लेकिन ऐसे क्षेत्र जो रियासत है जिसपे ब्रिटिश रूल नहीं कर रही है, वो उसके अधीन है, अधीनता स्वीकार किए हुए, उनका क्या स्टेटस होगा, तो वो यहाँ पर दिखाया जाएगा और फिर उसका कैसे एकीकरण किया गया वो बताया गया है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर प्रारंभ होने से, यानी 1939 से सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ, 45 तक जाएगा, तो द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ होने से भारत में तीव्र राजनीतिक गतिविधियां प्रारंभ हो गई है ना। सेकेंड वर्ल्ड वॉर से चीजें बहुत ज्यादा एक्टिवली दिखाई देंगी क्योंकि ये मूवमेंट था जब भारतीयों ने डिसाइड किया कि हमको कैसे भी इंडिपेंडेंस लेना है। यहाँ पर ही आप देखते हैं दिल्ली चलो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट, आईएनए का फॉर्मेशन, यानी वो स्थिति दिख रही थी कि राजनीतिक रूप से हर लेवल पर लोग सक्रिय हो चुके थे। और इस समय ब्रिटिश सरकार भारतीयों को शांत करना चाहती थी और लगातार भारतीयों से समझौते करने के क्रम में हमें क्रिप्स मिशन दिखाई देता है। ओके, 1942 वेवेल योजना 45, कैबिनेट मिशन 46 और एटली की घोषणा, ये सारी चीजें हमें दिखती हैं। तो वन बाय वन ये सब मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ पहले ही, तो वन बाय वन ये सारी चीजें जो है हमें भारत में दिखाई देती है जहां भारतीयों के लिए कोई समझौता लाने की कोशिश की जाती है। अब इस समझौते में हर जगह रियासतों का भी जिक्र होता है कि इन रियासतों का क्या स्टेटस होगा। ओके, जहां क्रिप्स मिशन ने रियासतों को पूर्ण संप्रभुता का अधिकार दिया, क्रिप्स मिशन ने बोला रियासतों की मर्जी है, जाओ जैसे जो करना है करो, आप इंडिपेंडेंट हो गए। हालांकि इसको हमने स्वीकार नहीं किया। वहीं जो माउंटबेटन था उसने रियासतों के संप्रभुता के अधिकार पर स्पष्ट तौर पर मना किया। माउंटबेटन का कहना था कि जो रियासतें हैं वो कहीं ना कहीं संप्रभु रहना थोड़ा सा आ, उनके लिए टफ हो जाएगा, तो वो रियासतें या तो भारत का हिस्सा बन जाए या तो वो पाकिस्तान का हिस्सा बन जाए, ये बातें बोली गई। रियासत विभाग के मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल और सचिव जो मेनन थे, इन्होंने भारतीय रियासतों को भारतीय रियासतों के रक्षा, विदेशी और संचार मामले सौंपने की अपील की। अब हमारे लीडर्स का क्या कहना था, हमारे कुछ ऐसे लीडर्स थे जो कि रियासतों पर काम कर रहे थे, उनका कहना था कि देखो रियासत अगर ऐसे भी रहना चाहती तो रह सकती, लेकिन जो उनके संचार के मामले हैं, विदेशों से उनका क्या संबंध होगा और उनके रक्षा संबंधित मामले, ये तो देश के पास होना चाहिए, भारत के पास होना चाहिए, इंटरनली वो अपना देखे, लेकिन ये चीज़ें जो हैं वो हमारे पास सुरक्षित होनी चाहिए। अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक इन सारी चीज़ों के बीच में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आपको आज़ादी मिली और लगातार सरदार वल्लभ भाई पटेल बात कर रहे थे रियासतों को, तो आज़ादी बोल रहा है कि अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक 136 क्षेत्राधिकार रियासत सम्मिलित कर गए, यानी कि 552 में से ये रियासतें भारत का हिस्सा बन गई आज़ादी के तुरंत बाद ही, किंतु कुछ अन्य ने इस व्यवस्था से स्वयं को अलग रखा।
कुछ ऐसी रियासतें थी जिन्होंने केवल अपना संचार, विदेशी मामला और रक्षा संबंधित मामले सौंपे। कुछ ऐसी भी रियासतें थी जो पूरी तरह से भारत का हिस्सा बन गई और कुछ रियासतें ऐसी थी जो तुरंत नहीं लेकिन आगे चल के वन बाय वन वो भारत का हिस्सा बन रही थी, जैसे जैसे उनकी बुद्धि खुल रही थी। ओके, तो वो भारत का हिस्सा बनते जा रही थी। लेकिन कुल मिला के तीन ऐसी रियासतें थी जो कहीं ना कहीं भारत में थी या भारत से उसकी सीमा लगती थी, जिन्होंने प्योरली डिसाइड किया कि हम इंडिपेंडेंट रहेंगे। ये आप पढ़ोगे, लक्ष्मीकांत में आपने पढ़ा होगा, ऐसी तीन रियासतें थी, एक जे एंड के जम्मू एंड कश्मीर और एक जूनागढ़ गुजरात का हिस्सा और तीसरा हैदराबाद। ओके, तो यहाँ इन रियासतों के साथ क्या हुआ, ये रियासतों ने बोला था कि हम पूरी तरह से इंडिपेंडेंट रहेंगे। अब पहले बात करता है ये जूनागढ़ की। जूनागढ़ जो क्षेत्र था वहां पर मुस्लिम नवाब दिखाई दे रहा था, यानी वहां पर जो शासक था वो मुस्लिम था। वो कहीं ना कहीं ये चाह रहा था कि मैं पाकिस्तान का हिस्सा बन जाऊं, लेकिन ये गुजरात के आंतरिक क्षेत्र में पड़ रहा था, तो पाकिस्तान का हिस्सा कैसे बनेगा। और वहाँ के जो बहुसंख्यक हिंदू थे वो ये चाहते थे कि ये भारत में सम्मिलित हो जाए, मतलब वो वहाँ के जो लोग थे ना, देखो शासक है वहाँ का मुस्लिम, लेकिन वहाँ की जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन थी वो हिंदू थी और वो चाहती थी कि भैया हम किसका हिस्सा बन जाए, हम भारत का हिस्सा बन जाए। तो वहाँ के लोगों ने ही अपने नवाब को वहाँ से भगा दिया और अपने एक प्रतिनिधि को भारत सरकार के पास भेजा। भारत सरकार ने जूनागढ़ में जनमत संग्रह कराया, पब्लिक रेफरेंडम। रेफरेंडम बेसिकली जैसे आज आप वोट डालते हैं तो वोट डाल के हम अपने एक रिप्रेजेंटेटिव को चुन के, प्रतिनिधि को चुन के सरकार में भेजते हैं, वो प्रतिनिधि हमें रिप्रेजेंट करता है। लेकिन अगर छोटी जनसंख्या की बात हो और सरकार को कोई डिसीजन लेना हो तो वो पोल करा सकते हैं ना कि आप बताइए आप ये हाँ चाहते हैं या ना चाहते हैं। तो ये जो होता है ना, इसी तरह का एक रेफरेंडम हुआ था और उस रेफरेंडम में बहुसंख्यक जो लोग थे, मेजॉरिटी में पॉपुलेशन थी, उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम भारत का हिस्सा बनना चाहते हैं और इसको भारत का हिस्सा बना लिया गया। ओके, तो इस प्रोसेस से बनाया गया, खुद ब खुद नहीं बना, ठीक है। दूसरा है हैदराबाद। हैदराबाद की स्थिति और ज़्यादा खराब थी। हैदराबाद में निजाम का शासक था, वही शासन था, वही है कि भाई वो चाहता था पाकिस्तान का हिस्सा बन जाए, लेकिन बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था, भारत के बीचों बीच पड़ रहा था, तो कैसे तुम पाकिस्तान का हिस्सा बन जाओगे। निजाम संप्रभुता बनाने के लिए तो निजाम ने एक ट्रीटी किया, बोला भारत से कि मैं चाहता हूं कि आप हमें सोवरन रहने दीजिए, हमारे डिसीजन हमें खुद लेने दीजिए। लेकिन जो जनसंख्या थी वहां की, हैदराबाद की, वो चाहती थी कि नहीं नहीं, हमें भारत में विलय हो जाना चाहिए और हम भारत का हिस्सा बन जाए, प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से हम पर रूल होना चाहिए। तो अब इस चीज को लेकर जो वहाँ के शासक थे निजाम और जो वहाँ की आम जनसंख्या थी, इन्हीं में संघर्ष चालू हुआ। जनसंख्या बोल रही थी क्यों नहीं तुम भारत से विलय कर रहे हो। निजाम को लगा जब जनसंख्या विद्रोह कर रही है तो निजाम के पास एक सेना होती थी, रजाकार जिसे कहते थे, जो कि बहुत ही क्रुएलिटी से, निर्दयता से जनसंहार करते थे। तो उन्होंने लोगों पर उन रजाकारों का प्रयोग किया और जब ऐसा आंदोलन दिखाई दिया तो भारत सरकार को लोगों ने पुकारा। भारत सरकार का काम था। 29 नवंबर 1947 को निजाम द्वारा समझौते पर हस्ताक्षर किया गया था।
भारत की सरकार के साथ में एक अस्थायी समझौता किया गया था पहले कि हम आगे देखेंगे एक साल का अस्थायी समझौता कहते हैं। लेकिन इस बीच जो निजाम अपने लोगों पर दमनकारी नीति अपना रहा था, इसकी वजह से 13 सितंबर 1948 को हमारे, हमने अपनी पुलिस भेजा, वहां पे पुलिस कार्यवाही की गई, यह ऑपरेशन पोलो कहा जाता है। और उसी के साथ बहुत कम समय में नवंबर 1948 को हैदराबाद को भारत का हिस्सा बना लिया गया, यानी निजाम ने आत्मसमर्पण कर दिया और हैदराबाद भारत का हिस्सा बन जाता है। ठीक है, अब आ जाते हैं तीसरा स्टेटस जिसका नाम है कश्मीर। कश्मीर का क्या था, शासक हिंदू और जनसंख्या जो थी वो मुस्लिम बहुसंख्यक थी, है ना। वहाँ के जो शासक थे वो हरि सिंह थे, उन्होंने भी इंडिपेंडेंट रहने का निश्चय लिया था। और पाकिस्तान जो है उसकी नज़र थी जम्मू एंड कश्मीर पर, वो चाहता था वो उसका हिस्सा बन जाए। तो जम्मू एंड कश्मीर में कुछ कबीलाई लोग थे, पाकिस्तानी सेना ने उन कबीलाइयों को समर्थन दिया कि हम चाहते हैं कि भैया तुम विद्रोह कर दो हरि सिंह के खिलाफ और तुम विद्रोह करो, उसमें हम तुम्हें पूरा सैन्य बल देंगे और उसके बाद से जैसे ही हम क्षेत्र जीतते हैं अपने हिसाब से मैनेज कर लिया जाएगा। उन कबीलाइयों ने पहले विद्रोह किया, हरि सिंह को लगा कबीलाइयों का विद्रोह है, लेकिन जब उन्होंने पाकिस्तानी सेना देखी उनको समझ में आ गया कि ये तो पाकिस्तान की तरफ से इनडायरेक्टली हमारे क्षेत्र पे अतिक्रमण करने की कोशिश की जा रही है। हरि सिंह ने आ, अपने रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधि को भेजा, नेहरू, और उस समय हमारे गवर्नर जनरल बनकर बैठे हुए थे माउंटबेटन, कि भैया हमें आपकी सहायता चाहिए, आप हमारे पड़ोसी देश हैं। माउंटबेटन ने क्विकली बोला कि भैया हम सहायता नहीं कर सकते, अगर हम आपको सपोर्ट करते तो हो सकता है पाकिस्तान हमारे बीच में युद्ध चालू हो जाए, तो हम आपके मामले में क्यों हिस्सेदारी लें, और अगर आप चाहते हैं तो आप भारत का हिस्सा बन जाइए ना, ताकि हमारे पास में आपको सपोर्ट करने का एक ऑथेंटिक एक रीज़न हो। हरि सिंह को लगा कि हाँ सही है। हरि सिंह ने कुछ अपनी डिमांड रखी जिसमें उन्होंने बोला कि भाई मुझे विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, हमारी ये ये चीज़ें हैं, अगर आप इसको मानते हैं और इसके साथ में हम अपना विलय करने के लिए तैयार हैं। तो उसको भारत ने मान लिया और हरि सिंह और नेहरू के बीच में एक विलय पत्र हस्ताक्षर हुआ, ठीक है। और फाइनली जो जम्मू एंड कश्मीर है वो भारत का हिस्सा बन गया। और इसके तुरंत बाद यहाँ से सेना भेजी गई जम्मू एंड कश्मीर, लगभग टू थर्ड पार्ट पर हमारी सेना ने आ, कहीं ना कहीं नियंत्रण स्थापित कर दिया, पाकिस्तानी सेना को पीछे धकेल दिया था। लेकिन इसी बीच ये वॉर जो है वो कहीं डायरेक्ट वॉर में कन्वर्ट ना हो जाए, क्योंकि इनडायरेक्टली अभी ये वॉर हो रहा है जम्मू एंड कश्मीर में, कहीं डायरेक्ट युद्ध में कन्वर्ट ना हो जाए, इसलिए नेहरू ने इस मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के समक्ष उठाया। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने अपना निर्णय दिया और उस निर्णय के क्रम में युद्ध रोकने की बात की गई और बोला गया कि पहले जम्मू एंड कश्मीर से पूरी पाकिस्तानी सेना पीछे हो जाए, जब वो निकल जाएगी तो भारतीय सेनाओं की संख्या में कमी की जाएगी और फिर जम्मू एंड कश्मीर में जनमत संग्रह कराया जाएगा कि ये किसका हिस्सा बनना चाहता है, भारत या पाकिस्तान का, और उसके बाद से इसको उसमें विलय कर दिया जाएगा। ओके, ऑफिशियली तो हमारा हमारे में विलय हो चुका था, लेकिन अब उसका ये निर्णय था। वॉर तो रुका, लेकिन वॉर रुकने के बाद से पाकिस्तानी सेना हटी नहीं। जब वो हटी नहीं, इंटरनेशनल कोर्ट ने कोई आर्मी आर्मी भेजा नहीं, जब वो नहीं हटी तो भैया हम क्यों हटेंगे। और वहीं पर जो है आपको दिखाई देता है जो आप पीओके बोलते हैं, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, वो पाकिस्तानी सेना के नियंत्रण में रहा। और उस बीच पाकिस्तानी सेना लगातार जो जम्मू एंड कश्मीर की पॉपुलेशन है उसमें कन्वर्ट करने की कोशिश कर रही थी। बहुत सारे वहाँ पे हमें पंडित दिखाई देते हैं, उनको कश्मीरी पंडित, उनको, उनके साथ में गलत व्यवहार किया जाता मतलब जनसंख्या में एकदम से बदलाव किया गया आने वाले बीस साल, तीस साल, चालीस साल में। उसके बाद वो तैयार थी जनमत संग्रह के लिए, लेकिन उस जनमत संग्रह का कोई मतलब ही नहीं ना जब आपने लोगों का ब्रेन वॉश कर दिया, चीज़ें थोड़ी सी अपने हिसाब से कन्वर्ट कर ली। तो ये जम्मू एंड कश्मीर का स्टोरी था। लेकिन फिर हमने जो हिस्सा जो हिस्सा क्या ऑफिशियली तो पूरा ही हिस्सा हमारा है जो विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था, लेकिन बाकी भी जो हिस्सा हमारे पास था जम्मू एंड कश्मीर विशेष राज्य के रूप में उसको दर्जा दिया गया। और आपको पता है रिसेंटली दो तीन साल पहले की बात है, तीन साल नहीं ज़्यादा हो गया ना, तो जो जम्मू एंड कश्मीर है आई थिंक फाइव ईयर हो गया, तो उसका स्पेशल स्टेटस ख़त्म किया गया और उसको दो यूनियन टेरिटरी में डिवाइड किया गया, एक है आपका जे एंड के और दूसरा है आपका लद्दाख, ठीक है। तो ये यहाँ पर बताया गया और इसके साथ में इसका भी विलय कर लिया गया, ठीक है। क्रमिक एकीकरण बोल रहा है कि सभी रियासतों को एक आधुनिक इकाई के रूप में हमने गठित किया। एक ही संवैधानिक व्यवस्था के अंतर्गत लाना हमारे लिए थोड़ा सा टफ था, क्योंकि पहले रियासतों ने अपने कुछ अधिकार दिए थे, फिर उन रियासतों को प्रॉपरली मिलाना, उनको एक ही जैसे एक ही कानूनी दायरे में लाना, सबकी अपनी अलग अलग डिमांड्स थी, वो बहुत टफ था। लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन और हमारे जो इंडिपेंडेंस के टाइम के लीडर्स थे ना, उन्होंने इन चीज़ों को बहुत अच्छे से हैंडल किया, स्पेशली सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। छोटी रियासतों को संलग्न कर दिया गया आसपास के प्रांतों में। छोटी छोटी रियासतें, अभी इन छोटी रियासतों को अलग स्टेट तो नहीं बना सकते ना, तो जो कोई पास का बड़ा प्रांत होता था उसी का इसको हिस्सा बना दिया गया। कुछ रियासतों का विलय एक इकाई के केंद्र शासित क्षेत्र के रूप में किया गया, कुछ रियासतों रियासतों का विलय राज्य संघों से किया गया, यानी कि कई सारी रियासतें थी उनको मिला के एक कर दिया गया, कुछ रियासतें थी उनको प्रांतों का हिस्सा बना दिया, कुछ रियासतों को केंद्र शासित प्रदेश, आप समझ रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी रियासतें थी, उनको इंडिपेंडेंटली अगर सबको एक एक नाम दिया जाएगा तो कितना, पाँच सौ बावन रियासतें थी। प्रारंभ में इन रियासतों के रक्षा, संचार, विदेशी मामले ही मिले, लेकिन धीरे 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 ये रियासतें पूरी तरह से संवैधानिक दायरे में आ गई और आज हमें भारत का एक एकीकृत रूप दिखाई देता है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आपको सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। लक्ष्मीकांत में एक चैप्टर है, उसके साथ पढ़ेंगे तो और मजा आ जाएगा आपको, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नए सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, रिवीजन करते रहिए। Thank you.